आठ नवंबर 2016 यही वो तारीख थी जब मोदी जी टीवी पर आए और बोल दिया कि भाई जो आपके हाथ में हज़ार और पाँच सौ का नोट है ना, वो अब रद्दी बन गए हैं, अब ये बिल्कुल भी मान्य नहीं है। और जैसे ही मोदी जी ने ये फैसला किया तो मान लीजिए कि पूरे के पूरे देश में अफरा तफरी मच गई, पूरे देश में केओस मच गया। लोगों ने लंबी लंबी लाइनें लगा दी बैंकों के बाहर के भाई मेरा नोट बदल दो, मेरा नोट बदल दो, और इसी चक्कर में डेढ़ सौ के लगभग लोगों की मौत भी हुई है। वैसे देखा जाए तो सरकार ने यहाँ पर टारगेट किया था फर्जी नोटों को, टेरर फाइनेंसिंग को, और जो काला धन है ना उसको बोलते हुए कहता कि भाई हम ये चीज़ ख़त्म करने के लिए ही NoteBandi कर रहे हैं। लेकिन बाद में पता चला कि जितने भी नोट थे वो सारे के सारे बैंक को वापस आ गए। अब ये सफलता कहें या विफलता, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जो बाद में इसके खिलाफ याचिका भी डाली गई और लगभग 50 से भी ज़्यादा याचिका डाली गई थी NoteBandi के खिलाफ। और अब सुप्रीम कोर्ट ने इसका फैसला सुना दिया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर NoteBandi के फेवर में फैसला दिया है। तो आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं कि क्या मामला है। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो बात करते हैं कि मामला क्या और हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं। तो देखिए, 8 नवंबर 2016 को ऐसा फैसला लिया गया था जिससे पूरे भारत में केओस हो गया था और लोगों के बीच अफरा तफरी का माहौल हो गया था। और सरकार का जो फैसला था वो Demonitization का था, यानी कि NoteBandi का था। और मोदी जी ने टीवी पर आकर ये ऐलान किया था कि जो एक हज़ार और पाँच सौ के नोट आपके हाथों में है ना, वो अब रद्दी के टुकड़े हैं, यानी कि एक हज़ार और पाँच सौ के नोट चलन से बाहर हो गए हैं, और वो भी एक ही झटके में। और इसी एक झटके में लोगों को इतना ज़्यादा झटका लगा जिससे बैंकों के बाहर लोगों की लंबी लंबी लाइनें लग गई और इन्हीं लाइनों में लगकर डेढ़ सौ से भी ज़्यादा लोगों की मौत हुई। मुझे आज भी याद है वो दिन जब मोदी जी ने नोट बंद करने का फैसला लिया था रात के आठ बजे होकर, तब मैं भी बहुत ज़्यादा चौंक गया था कि ये क्या हो गया। मेरे पास भी कुछ नोट थे, लेकिन बाद में मैंने उनको नोट बदलवा लिए थे। और यही वो मौका था जब ऑनलाइन पेमेंट पॉपुलर हो गए, जैसे कि पेटीएम, फ़ोनपे, इन्हीं कंपनियों का जो उठान हुआ है ना, वो NoteBandi के बाद से हुआ है और ये बहुत ज़्यादा आगे बढ़ी। हालांकि देखा जाए तो केंद्र सरकार ने जब NoteBandi का फैसला लिया था तो तब सरकार ने ये कहा था कि NoteBandi से जो फेक नोट है वो चलन से बाहर होंगे, आतंकवाद पर लगाम लगेगी और जो काला धन रखने वाले हैं उनकी कमर टूट जाएगी और ये दोनों समस्या और ये तीनों समस्या का पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। लेकिन दो साल से भी कम समय में ही आरबीआई के पास सारी की सारी करेंसी आ गई। आप देख सकते हैं कि 99% से भी ज़्यादा 1000 और 500 के नोट आरबीआई के पास वापस आ गए। और जो तीन समस्या थी जिसके लिए सरकार ने NoteBandi की थी वो भी ख़त्म नहीं हो पाई है। आप देख सकते हैं कि कश्मीर में कितना आतंकवाद फैला हुआ है और काले धन पर भी कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। और जो फेक नोट आ रहे हैं वो भी आप देख रहे होंगे कितने आ रहे हैं। इस चीज़ से आप खुद सोच सकते हो कि NoteBandi कितनी सफल हुई और कितनी विफल हुई। और जब NoteBandi के सारे नोट वापस आ गए और इसका कोई फ़ायदा नहीं नज़र आया तो तब 58 याचिका सुप्रीम कोर्ट में डाली गई और इस पर 2 जनवरी को फैसला आना था कि किस तरह से NoteBandi का फैसला लिया गया है और इसमें आरबीआई की क्या भूमिका है, क्या ये गलत था या सही था, इसके ऊपर 2 जनवरी को फैसला आना था। आप देख सकते हैं Supreme Court to give verdict on demonetization today, 58 petitioners wait decision, यानी कि यहाँ पर 7 दिसंबर तक तो ये सुनवाई होनी थी जो हो गई, लेकिन अब जो 2 जनवरी है उसको यहाँ पर फैसला दिया जाना था।
और वो फैसला आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर अपहोल्ड कर दिया 2016 का डिसीजन कि भाई जो NoteBandi की गई थी ना वो बिल्कुल ठीक की गई थी और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप देख सकते हैं 2 जनवरी का आर्टिकल है ये मनी कंट्रोल का। Supreme Court uphold 2016 decision on demonetization by 4-1 majority verdict, यानी कि यहाँ पर स्प्लिट वर्डिक्ट दिखने को मिला है। 5 जजों की बेंच थी यहाँ पर, 4 जज ने तो इसके समर्थन में फैसला किया है, जबकि एक जज जो थी वो NoteBandi के खिलाफ फैसला दे चुकी है। और ये द हिंदू में in 4-1 majority verdict Supreme Court find no flaws in demonetization process, 2 जनवरी का ये आर्टिकल है। और यहाँ पर जो मेजॉरिटी जजों ने कहा है कि वो ये कहा है कि भाई रिकॉर्ड के हिसाब से देखें तो NoteBandi करने से पहले सरकार और आरबीआई से 6 महीनों तक बातचीत चली थी और इसके बाद ही सरकार ने NoteBandi का फैसला लिया है। तो इतना कहते हुए NoteBandi के खिलाफ डाली गई जो 58 याचिका थी वो सारी की सारी डिसमिस हो गई। लेकिन देखा जाए तो इन 58 याचिकाओं को देखने के लिए 5 जजों की बेंच बैठी थी, जिसमें 4 जजों ने तो कहा है कि भाई ठीक है NoteBandi का फैसला सही था और आरबीआई के सुझाव पर ही हुआ है। लेकिन यहाँ पर इस मामले में 4 जजों ने तो NoteBandi के पक्ष में वोट दिया है कि भाई NoteBandi सही है, लेकिन एक जज है जिन्हें लगता है कि भाई NoteBandi का जो सुझाव है वो आरबीआई ने इंडिपेंडेंट तरीके से नहीं दिया है। और ये है जस्टिस BVNagarathna जी, जो ये मानती हैं कि आरबीआई के ऊपर कहीं ना कहीं सरकार का दबाव था, आरबीआई ने इंडिपेंडेंटली ऐसा कुछ नहीं किया, बल्कि इसका फैसला लेने में सिर्फ 24 घंटे का समय ही लगा था। और यहाँ पर जो पार्लियामेंट है उससे भी कंसल्ट नहीं किया गया, यहाँ पर पार्लियामेंट से कंसल्ट किया जाना ज़रूरी था क्योंकि ये जो फैसला लिया गया है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है, तो इस वजह से यहाँ पर पार्लियामेंट से कंसल्टेशन लिए जानी चाहिए थी, इन्होंने ऐसा यहाँ पर कहा है। और इसके अलावा सीनियर एडवोकेट और कांग्रेस लीडर जो एक याचिकाकर्ता के वकील भी हैं, इन सब याचिकाकर्ताओं के वकील भी यही थे, इनकी तरफ से पेश हुए थे। इन्होंने यहाँ पर Reserve Bank of India Act 1935 के प्रीएम्बल यानी कि प्रस्तावना को रेफर किया है और बोला है कि प्रस्तावना के अनुसार नोटों को इशू करना, उन्हें रेगुलेट करना, उन्हें ऑपरेट करना, ये सब आरबीआई के राइट्स में आता है। इसमें अगर जो कुछ भी करना हो वो सब आरबीआई को ही करना होगा, सरकार इसमें सिर्फ सुझावों को अप्लाई कर सकती है। और कुछ कुछ ऐसा ही उस जज ने भी कहा है जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट अपनी राय रखी है और ये बताया कि यहाँ पर आरबीआई पूरी तरह से आज़ाद नहीं थी। तो यहाँ पर 4 जजों ने याचिकाओं को डिसमिस किया है, जबकि BVNagarathna जी है जिन्होंने इसके खिलाफ वोट दिया है। तो हम कह सकते हैं कि इसे स्प्लिट वर्डिक्ट कह सकते हैं, जिसमें बेंच के सभी जज एकमत नहीं थे। वैसे इस बेंच को जस्टिस एस ए नज़ीर के द्वारा हेड किया जा रहा था, जो 4 जनवरी को ही रिटायर होने वाले थे। तो अपने रिटायरमेंट से पहले ही उन्हें यह फैसला सुनाना था, तो इनका फैसला 2 जनवरी को आ गया और वो सारी की सारी याचिकाएं डिसमिस हो गई, जिसमें 1000 और 500 के नोटों को बंद करने का फैसला किया गया था। और ये कहा है कि जो कुछ हुआ है वो अब बदला नहीं जा सकता, क्योंकि देखा जाए तो NoteBandi का इम्पैक्ट खत्म हो गया और उसके स्थान पर नए नए नोटों का चलन आ गए हैं, आप देख रहे होंगे। और मेरे ख्याल से अगर NoteBandi के खिलाफ फैसला आता भी तो इसमें भी कोई कुछ होता भी नहीं वैसे भी, और क्योंकि बीता हुआ कल तो वापस आ ही नहीं सकता।
और ये है चिदम्बरम जी जो याचिकाकर्ताओं की तरफ से पेश हुए थे। इनका ये मानना है कि जो NoteBandi का जो फैसला लिया था ना, वो बहुत ही ज़्यादा गलत तरीके से फैसला लिया था। इसको एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए नहीं बल्कि पार्लियामेंट के जरिए लेना चाहिए था ये ऑर्डर, और इससे इकोनॉमी को भी बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। और सरकार ने जो NoteBandi की थी वो बहुत ही मनमाने तरीके से की थी। इतना ही नहीं, सरकार ने NoteBandi से जुड़े हुए बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट को भी छुपाया, जैसे कि आरबीआई और सरकार के बीच क्या क्या बातें हुई, क्या क्या डॉक्यूमेंट हैं, ये सब पब्लिक के बीच करनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पर सरकार ने ऐसा नहीं की। लेकिन सरकार ने इन आर्गूमेंट के जवाब में ये कहा है कि हमने इसकी पूरी तैयारी की थी, आरबीआई से भी इसके बारे में कंसल्ट किया था और हमारा मकसद पूरा साफ था, जैसे नकली नोटों को ख़त्म करना, टेरर फाइनेंसिंग को ख़त्म करना और ब्लैक मनी को ख़त्म करना। और ये जो फैसला है वो एग्जीक्यूटिव बॉडी का फैसला है जिसमें जुडिशियल बॉडी को नहीं आना चाहिए था। तो इस आर्गूमेंट में SupremeCourt ने ये कहा कि अगर सरकार कुछ गलत फैसला लेगी तो SupremeCourt सामने आएगा ही आएगा। तो अब यहाँ पर SupremeCourt ने यह फैसला दे दिया है कि जो भी NoteBandi का फैसला था वो बिल्कुल ठीक था। और इतना ही नहीं, SupremeCourt ने यह भी कहा है कि जो भी फैसला सरकार करती है उसमें फैसले का जो ऑब्जेक्टिव हो वो अचीव हुआ है या नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है। और इस NoteBandi के बाद बावन दिन भी तो दिए गए थे ताकि लोग अपने पुराने नोट बदलवा भी सके। 1978 में तो सिर्फ तीन ही दिन दिए गए थे लोगों को। तो ये है पूरा मामला इस तरह का। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए Instagram में और सर्च कीजिए I_ImranSiddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है I_ImranSiddiqui। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.